वेल हेलो गाइस तो क्यासे आप लोग तो गाइस आइनो मैं बहुत दिनों के बाद कोई वीडियो अपलोड कर रहा हूँ बट इसके बिच एक बहुत बरा रीजन है मैं आप लोगों को बाद में बताऊंगा तो मैं छोटे से ब्रेक पे था कुछ एक महीने के लिए बट इन के दौरान मुझे जो न्यूज मिली सच मुछ मैं उस न्यूज को सुनके बहुत ही बुरा लगा सबसे पहले तो एंड मैंने बिल्कुल भी एक एक स्पेक्टिफ बिल्कुल भी नहीं किया था वो न्यूज अब तक आप लोगों भी पता चल गए होगा कि पोकेमोन से अब आश जाने वाला है और उसकी जर्णी अब खत्म होने वाली है चैंपियन तो बन गया है बट हम सब कहीं न कहीं उमीद थी कि इसके बाद हमें आश की कुछ अलग स्टोरी या शायद हमें एक और जर्णी देखने को मिल सकती है बट सड़नली एक अपते पहले पोकेमोन कंप आशा था बहुत ही शौकिंग मुमेंट था और एक तर से कह सकते सभी पोकेमोन फैंस के लिए बहुत ही दुख भरा एक खबर था अब 25 इयर्स मतलब 20 साल हमने एक क्यारक्टर को ने देखा हमने उसकी सफर देखा शुरू से लेकर बड़े होने तक छोटे से लेकर बड़े होने तक उसके साथ सफर किया उसके दुख से मुमेंट खुशी के मुमेंट सभी मुमेंट में हमने उसे देखा इंजोय किया उसके साथ हसे उसके साथ रोए और फाइनली वो क्यारक्टर हमें छोड़के जा रहा है एक तरह से कह सकते हैं कि emotionally हम सभी एश के साथ जुरे अब क्योंकि यह ओफिशल ही हो चुका है कि एश जाने वाला है तो मैंने एक छोड़ा सा ट्रिव्यू बनाया है होपकर तो आप लोगो पसंद आएगा शुरू से लेकर एश की जर्णी से शुरू से लेकर एंड तक मैंने पूरी कोशिश की में किसी तरह एश को ट्रिव्यू हाला कि एश एक लेजन्ड है उसने जो अपनी जर्णी में हासिल किया है जो हमें दिया है उसे ठैंक्यू कियाना बस इतने से काफी नहीं है वो बहुत ही कम होगा बट फिर भी मैंने कोशिश किया है एंड होपकर तो आप लोग इस वीडियो को जरू से लाइक कर देंगे औ और मेशे की तरह चैनल पर पहली बार आये तो सब्सक्राइब भी जरू से कर लीजेगा तो शुरू करते हैं एक छोटे से शहर से निकला एक छोटा सा दस साल का लड़का जिसके सपने बहुती बड़े थे वो कैसे अपने जर्णी में आगे बढ़ता गया नए-ने दोस्त पूरी जर्णी और यहीं है आश की जर्णी की कहानी उसके कुछ एकस्पीरिय서 अच्छे थे तो कुछ एकस्पीरियान्स बुरे भी थे अपने गौल को अच्छीब करने की जर्णी में कभी उसे जीत की मिठाई मिली तो कभी उसे हार का कर्वा लड़ू भी खाना पड़ा एश की कहानी, तो शुरू में एश जब इसकी जर्णी शुरू करने वाला था, तो काफी लोगों ने एश का मजा खुड़ाया, ये कहकर कि ये कैसा हीरो है, जो कि सिर्फ हारता है, फिर उठता है, फिर जर्णी करता है, फिर हार कर वापस घर आ जाता है, पर यहाँ पर वो ल उसके पास कोई सुपर स्ट्रेंथ है और ना ही उसके पास कुछ अलग मैजिकल पावर है एश हम में से ही एक है एक साधरन सा लड़का जिसका गोल और सपना है पोकिमोन मास्टर बनना जो कि बस अपने पैशन को फॉलो करना चाहता है और अपने सबर में कि दोस्तों की वैल्यू क्या होती है कैसे आप अपने दोस्तों के साथ मिलकर किसी भी मुश्किल का सामना आसानी से कर सकते है और कैसे अपने दोस्तों के साथ कमपीट करके आप खुद तो आगे बढ़ी सकते है और खुद को और भी ज़ते इंप्रूब कर सकते हैं साथ में आप उनको भी इंप्रूब कर सकते हैं कैसे आप दूसरी लोगों पर भरोसा कर सकते हैं और कैसे उनका भरोसा जीत सकते हैं अगर सच में अगर आपको लाइफ में कुछ अचीव करना होना तो आपको ash को देखना चाहिए वो शुरू से लेकर end तक हमेशा वो गिरता है कभी हारता है कभी गिर जाता है कभी हार मान जाता है पर फिर भी वो वापस से उठता है और लड़ाई करता है और हमें ash ते ये सीखने को मिलता है कि अगर आपको अपनी life में कुछ अचीब करना हो तो अपने life में आपको कई सारी चीज़ों को कुड़बानी भी देनी परती है जिन्दीगी में success हासिल करना ही जिन्दीगी का end या last moment नहीं है जिन्दीगी है उस journey में जब आप जब आप उस journey को enjoy करते हैं वेल ये बात तो हमने कावी बार सुनी है बट इसका कोई सही definition हमाल पास तब तक नहीं था जब तक हमने ash को नहीं देखा था पर इसका असली मतलब हमें तब पता चला जब हमने finally ash के हातों में उस champion trophy को ash को उठाते हुए देखा जिसका कि सारे pokemon fans कई सालों से इंतिजार कर रहे थे और almost कह सकते कि 25 years मतलब 25 साल और 1200 episodes के बाद finally हमें जब वो लंभा वो मुमेंट देखने को मिला तब no doubt कि हमें बहुत ही देख खुशी अंदर से मिली थी कि फाइनली जाकर ash champion बना उसका सपना पूरा हुआ इतने लंबे इंतिजार के बाद इतनी मुश्कील जर्णी का आखिर का अंत हुआ पर कहीं ने कहीं इसके बाद हमारे दिल के एक कोने में एक किनारे में ये दुख भी था कि क्या अब तो ash champion बन गया है क्या इसके बाद हमें ash की और जर्णी देखने को मिलेगी या फिर नहीं क्या हम फिर से वही मुमेंट देख पाएंगे ash के साथ अपने दोस्तों के साथ सफर करना एक शाय से दूसरे शाय जाना जीम लीडर्स को चैलेंज करना दोस्तों के साथ हसी मजाग करना ने ने पोकेमोन पकरना ने ने लोगों से मिलना उनसे दोस्ती करना पोकेमोन और ash को देखकर हमारे चैरे पर हमेशा एक स्माइल या हसी तो आई जाती थी जब चाय जाट ash के मुग पर plane thrower मारता था और उसके मुग को जला देता था या फिर उस moment जब हम शौक हो जाते थे किसी सीरिस बैटल के दौरान जब कोई पोकेमोन इवाल हो जाता था या फिर उन moment पर जब हम रोय थे जब सबने मिलकर ash और उसके बटरफी को अलविदा कहा था और फाइनली ash का champion बनना मतलब it's all over then well किसी ने ये सही का है एक अच्छी स्टोडी वही होती है जिसे देखते वक्त या पढ़ते वक्त हमारे मन में ये ख्याल आता है कि इसके आगे क्या होने वाला है क्या hero जीतेगा या hero हार जाएगा एंडिंग में क्या होगा well यही हमारी curiosity को जगा देता है और ऐसा ही Pokemon के साथ भी है अपनी जर्णी में ash ने शुरूआत से ही बहुत से उताओ चारों का सामना किया है कभी हो हारा है कभी हो जीता है पर ज्यादा तर time कई बार हो हार जाता था सिर्फ matches ने खुद को भी और almost वो पूरी तर से हार जाने के बाद गिर भी जाता था पर उसने कभी हार नहीं मानी वो वापस उठता था लड़ता था अपनी जिन्दीगी से अपने सपनों को पूरा करने के लिए अपनी पूरी जर्णी में एश ने हमेशा ही हमें कुछ ने कुछ सिखाया है कभी रुलाया है कभी emotional किया है और कभी अपनारे मूँपर एक अच्छी सी स्माइल दिया है वेल कुछ लोग कहेंगे कि इसमें ऐसा क्या है कि अगर आश जा भी रहा है तो इसमें इतना बात करने वाली क्या बात है इस पूरे 25 साल के जर्णी में जिन्होंने भी पोकेमोन को देखा है उन्होंने अपनी लाइफ में पोकेमोन को देखकर कुछ ने कुछ सिरूर से सीख पाई है कुछ लोग ने सची दोस्ती का मतलब समझा कुछ ने ये समझा कि अपनी जिन्दीगी में कुछ भी हो जाए कभी भी हार मत मानो हालत चाहें कैसी भी हो अपने हालतों के सामने घुतने मत देखो लड़ो उनसे और आखिर में जीत तुमारी ही होगी बड़ गाइज एश के साथ हमारी सिर्फ मेमोरी जी नहीं है उसके साथ हमारी बचपन है उसका सफ़र है उसका रोना हसना अल्टिमेटली मैं कह सकता हूँ hills कि हम सब एश के साथ एमोशनली कनेक्टेट है और हमारा एक कनेक्शन एश के साथ है जो कि भले एश जर्णीस में ना रहे जर्णी ना करे फिर भी वो जो कनेक्शन हो कभी नहीं तूटने वाला अब एश जा रहे पर उसके कुछ ऐसे लंबे है जो कि हम कभी नहीं भूल सकते वो कैटिपी को पकड़ना, चार मिलियोन का विकिसित होना, इंफरनेप का गुसा, ग्रिनिंजा की समझदारी और अपने पीकचु के साथ वो मीथी सी मेमोरीज ये पल, ये मेमोरीज हमेशा हमारे साथ जुड़ी रहेगी आश as a part of a journey and this is our life तो गाइस ये एंड है हमारे वीडियो का आज की और आश की जर्णी का भी और पूरे पोकेमोन की कमपनी, I think 13 जनरी को आश की फाइनल ट्रिव्यूस के लिए एक 11 एपीसोड का एक पूरी जर्णी, एक सीरीज अपलोड करने वाली है, एपीसोड दिखाने वाली है, जिसमें हम आश को देखेंगे और इसकी पीकचु को देखेंगे और यही से पोकेमोन जर्नीज यानि कि आश की जर्नी का एंड होगा, इसके बाद दो और नहीं करेक्टर आने वाले जो की आश को रिप्लेस करेंगे, पता नहीं मैं क्या कहूँ, इस इंड बट जैसा एश ने हमेशा कराए कि कभी आश ने हमेशा हमेशा नहीं सिखा है कि क not an end it's just beginning well guys यहीती वीडियो हो कर तो आप लोग को वीडियो जरू से पसंद आयोगी और पसंद आये तो वीडियो को लाइक कर दीजे चैनल पर पहली बार आये तो सब्सक्राइब कर लिजे तो मिलते किसी नेक्स्ट एंड ऐसी ओसम वाली वीडियो में तब तक के लिए नमस् सब्सक्राइब कर दो सब्सक्राइब में तो ह्ग वीडियो कर दो उन्रम तो हता हैzt कर दो जे कर दो प्रम झारे जए बला कर दो ही स Till not And And Son